छोटा सा कॉन्सेप्ट, क्योंकि ये चैप्टर आधा अधूरा रहता ना तो फिर दिक्कत रहता है कि सर ये चैप्टर हुआ भी और नहीं भी। मैं ये मन में था कि इस चैप्टर को पूरा करके खत्म कर दो ताकि रहे कि सर ये चैप्टर तो हो गया है कंप्लीट। तो <clears throat> lease में मैं स्टार्टिंग से एक बार थोड़ा सा ओवरव्यू दे दूं, पांच मिनट लगने हैं। सर lease के अंदर दो शब्द थे और lease का मतलब होता है किराया, और ये दो तरीके के बेसिकली lease होते हैं, ऑपरेटिंग और फाइनेंसिंग। अब lease के अंदर एक होता है लेसर जो कि अपने एसेट्स को किराए पे देता है, और एक होता है लेसी जो कि किराए पे लेता है। जैसे मैंने एक एग्जांपल में इसने अपने एसेट्स को किराए पे दिया है तो ये लेसर माना जाएगा, और इसने एसेट्स को, मशीनरी को किराए पे लिया है तो उसे माना जाएगा लेसी। इसके बाद हमने देखा सर lease के टाइप, दो टाइप होते हैं, ऑपरेटिंग lease और फाइनेंसिंग lease. सर दोनों में फर्क क्या होता है? फाइनेंसिंग lease में मेनली जो हम एसेट्स को किराए पे लेते हैं वो काफी लंबे समय के लिए लेते हैं और मेजर पार्ट हम यूज कर लेते हैं उसका। मेजर पार्ट का मतलब अगर किसी एसेट्स का लाइफ दस साल है तो हम मान के चलो उसमें से आठ साल, सात साल, नौ साल हम रेंट पे ले लेंगे, और फिर जब एसेट्स बिल्कुल रेंट वगैरह नहीं देंगे तो वो एसेट्स खरीद भी सकते हैं हम। एक ये हमारा रहता है किसका, फाइनेंस lease का। दूसरा, डेप्रिसिएशन भी हम ही चार्ज करेंगे, जिसने जिसका किराए पे एसेट्स लिया वो नहीं चार्ज करेगा, हम करेंगे। दूसरी तरफ ऑपरेटिंग lease बहुत शॉर्ट टर्म के लिए होता है और डेप्रिसिएशन हम चार्ज करेंगे इसका ऑपरेटिंग के अंदर। तो इसके बाद हमने फाइनेंसिंग lease में क्या देखा सर, कुछ इसके जो इंडिकेटर्स होते हैं, जैसे कि जो इसके सिम्टम्स है कि फाइनेंशियल lease होगा। कई इस पिछली बार भी क्वेश्चंस पूछा गया था एग्जाम में, बताइए इसमें से ये ऑपरेटिंग है ये फाइनेंसिंग। अगर इसके इंडिकेटर आपको याद रहेंगे तभी आप जवाब दे पाओगे। इसके बाद हमने क्या देखा था सर, इंडिकेटर के बाद lease क्या होता है एक्चुअल, फिर दोबारा हमने समझा, कुछ जर्नल एंट्री भी देख लिया। बाकी जर्नल एंट्री जो है इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी आप बुक में देखोगे तो इजीली समझ में आ जाएगा। बायर और सेलर को मान के आप जर्नल एंट्री देखोगे। इसके बाद हमने देखा था गारंटीड वैल्यू क्या होता है, मिनिमम, सबसे पहले एमएलपी क्या होता है, मिनिमम lease पेमेंट। तो मिनिमम lease पेमेंट अगर देखा जाए तो मैंने फॉर्मूले में लिखा था या कहीं नहीं लिखा, आ, यहाँ क्वेश्चन किया था ना, इधर लिखा है, दोनों लिखा है ना लेसी के पॉइंट से एमएलपी। हाँ सर, मिनिमम lease पेमेंट क्या होता है, तो मिनिमम lease पेमेंट जो है ना, एक सेकेंड, ठीक है।
Sir minimum lease payment क्या होता है? बहुत सिंपल सा है कि जितना किराया, अब ये लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचोगे मिनिमम, और लेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से सोच सकते हो, मेनली लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, जितना किराया हमें मिला है और प्लस एसेट्स यूज के बाद उसको जब बेचेंगे तो अभी वो बता देगा कि कितने का खरीदा जाएगा, तो वो गारंटीड वैल्यू होगा। उन दोनों को ऐड कर देंगे, दैट इज एमएलपी यानी मिनिमम lease पेमेंट। लेकिन अब इसके बाद एक वर्ड आता है हमारा ग्रॉस इन्वेस्टमेंट। तो ग्रॉस इन्वेस्टमेंट क्या होता है हमारा? मिनिमम lease पेमेंट के अंदर हम अनगारंटीड रेजिडुअल वैल्यू को ऐड कर देते हैं, यानी जो पहले हमने रेंट प्लस में आपका गारंटी वैल्यू प्लस अनगारंटी जो उसने नहीं दिया मार्केट में कहीं से मिल सकता है उसको ऐड कर देते हैं। अब सर अनगारंटीड वैल्यू क्या होता है? सपोज करो जो मेरे साथ एक पर्सन था, अगर मैं अनगारंटीड वैल्यू की बात करूं तो अनगारंटीड वैल्यू में आपका आ जाएगा, चलिए मैं यहीं पे ले लेता हूं क्योंकि ये समझना बहुत जरूरी है। अनगारंटीड वैल्यू सपोज करते हैं कि एक व्यक्ति और ये दूसरा, ये है लेसर और ये है लेसी। अब लेसर इसको अपना एसेट्स किराए पे देता है, मान लेते हैं पांच हजार रुपए साल का और दस सालों के लिए, और इसको ऑफर भी करता है कि इस एसेट्स को आप खरीद लेना दो हजार रुपए में। तो इसके बाद ये तो हो गया हमारा lease का अमाउंट यानी पचास हजार रुपए, और आगे हम इसमें प्लस कर देंगे sir, what is the plus? Minimum guarantee value, या फिर इसको हम बोलेंगे गारंटेड रेजिडुअल वैल्यू। ठीक है, कितना प्लस कर देंगे सर? दो हजार, दैट इज कितने का हो गया ये? बावन हजार रुपए। इसके साथ साथ ना लेसर बड़ा चालाक होता है, लेसर ना इस, इस एसेट्स को बाहर भी पता करता है कि भैया कितने का बिका। सपोज बाहर कोई व्यक्ति ऐसा है जो इस एसेट्स को पांच हजार रुपए लेने के लिए रेडी है, तो देखा जाए तो भैया इसको बेचूंगा तो दो ही हजार मिलेंगे और जो बाहर बेचूंगा तो पांच मिलेगा, तो यहाँ मेरा नुकसान हो जाएगा। तो नुकसान जितने का हो जाएगा ना इसका, उसको अनगारंटीड रेजिडुअल वैल्यू बोला जाएगा। उसको क्या बोला जाएगा? अनगारंटीड रेजिडुअल वैल्यू। समझ में आई बात आपको? इसके बाद हमने देखा था सर प्रेजेंट वैल्यू क्या होता है। प्रेजेंट वैल्यू होता है कि रुपए की वैल्यू डेप्रिशिएट होती है और वो सारा करा था। आज हम क्वेश्चन में एक तो ऑपरेटिंग lease को खत्म कर लेंगे और सेकंड हमारा टारगेट है कि आपका इंटरेस्ट कॉस्ट निकालना कितना होता है। जैसे कि पहले क्वेश्चंस का ये पार्ट तो होपफुली आपने किया होगा, होमवर्क में दिया था मैंने आपके बुक का, और इसमें दूसरा पार्ट है कि allocation of the finance charge over the lease period assume zero residual value. Residual value कुछ नहीं है, और अब बताइए कि हर किस्त में, हर रेंट में कितना फाइनेंस चार्ज वगैरह है, कुछ इस तरीके से।
पहले और पहला पॉइंट है प्रेजेंट वैल्यू निकालना है मिनिमम lease पेमेंट और give journal entry of the being lease books of lessee. अब यहाँ पे किसके बुक्स की बात कर रहा है, लेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहा है, ठीक है। तो सबसे पहला भी क्वेश्चन कर ही लेते हैं हम, question number one part, first part, MLP निकालना है। एमएलपी निकालने के लिए आपको यहाँ पे क्या-क्या गिवन है। सबसे पहले एमएलपी निकालने के लिए lease ड्यूरेशन फाइव ईयर है, lease रेंट है, रेंट that is आपका lease रेंट है कितने का, अस्सी हजार का, ठीक है। इसके अंदर टाइम क्या दे रखा है कि आप कितने साल तक दोगे, पांच साल। तो टोटल जो lease होगा ना दैट इज चार लाख बन जाएगा। इसके बाद कहता है गारंटेड रेजिडुअल वैल्यू, तो guaranteed residual value is that is चालीस हजार। अनगारंटेड रेजिडुअल वैल्यू हम इस्तेमाल करते हैं ग्रॉस के लिए, हम किसके लिए इस्तेमाल करते हैं, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट। जबकि क्वेश्चन क्या पूछता है, मिनिमम lease पेमेंट, एमएलपी पूछ रहा है, ये ग्रॉस नहीं पूछा, तो इसमें हमारा इसका कोई काम नहीं होगा, समझे बात आप। आगे कहता है फेयर वैल्यू बीइंग lease का हमारा फेयर वैल्यू, यानी हमें lease जो एसेट्स था वो तीन लाख बीस हजार रुपए में हमें पड़ रहा था, मान लेते हैं उस एसेट्स की बात करते हैं। इंटरेस्ट इम्प्लिसिट रेट या आईआरआर भी बोल देते हैं या फिर कॉस्ट भी बोल देते हैं, वो बारह परसेंट है। तो अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो एमएलपी क्या आ जाता है, एमएलपी आ गया हमारा चार लाख चालीस हजार। लेकिन सवाल में एमएलपी जो पूछता है उसका प्रेजेंट वैल्यू पूछ रहा है, हमें तो पांच सालों का प्रेजेंट वैल्यू निकालना है, ठीक है। कैसे निकालेंगे सर पांच सालों का प्रेजेंट वैल्यू? देखिए हर बार आपको ना प्रेजेंट वैल्यू का रेट गिवन होगा, ध्यान रखिएगा, प्रेजेंट वैल्यू का हर बार का रेट गिवन होगा। पहले हम ले लेते हैं ईयर, फिर ले लेते हैं अमाउंट, फिर डिस्काउंट रेट कह लो, प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर कह लो, और इसको फिर हम टोटल कर देंगे इधर, ठीक है। ये लीजिए ईयर, जो आपका अमाउंट है यानी lease अमाउंट, दूसरा पीबीएफ प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर, तीसरा इसका हमारा जो टोटल है, और इसको टोटल को बोलेंगे ओनली प्रेजेंट वैल्यू। सर कितने साल के लिए है, एक दो तीन चार एंड पाँच। रेंटल वैल्यू हर किसी का एग्जैक्टली क्या है सर, सेम है, दैट इज आपका एट्टी थाउजेंड रुपीज।
एटी थाउजेंड रुपीज। और प्रेजेंट वैल्यू का हमें यहाँ पे रेट दे रखा है, देखो zero point zero point eight nine zero seven nine zero zero point seven zero zero सात सौ, इसके बाद six two five five two. पांचवें साल ना एक और चीज आएगी, that is a guaranteed amount जो था ना वो भी आ जाएगा, यानी फिफ्थ ईयर में हमारा गारंटेड अमाउंट भी आ जाएगा, दैट इज चालीस हजार। इसको हम गारंटेड रेजिडुअल वैल्यू बोलते हैं, ठीक है। इसमें भी यही रेट लगना है हमारा फाइव फाइव टू। चलिए अगर हमें <clears throat> अस्सी हजार कितने seventy one two hundred sixty three two hundred fifty six thousand, ये कितने हो गए बयालीस, नहीं sorry forty nine sixty forty four one six zero twenty two zero eight zero. अब इनका टोटल कर दीजिए, that is seven one two double zero six three two double zero fifty six thousand four nine seven six zero double four one six zero double two zero eight zero. That is आ गया ये three zero six four double zero. ये क्या आया सर? ये आया एम एल पी। तो सर ये क्या आया? ये भी एम एल पी। ये आपका अभी का जो नॉर्मल अमाउंट है वो वैल्यू है, और ये क्या है सर? ये उसका प्रेजेंट वैल्यू है। बताइए यहाँ तक कोई डाउट? यहाँ तक क्लियर है सभी को? अब पहला क्वेश्चन हम कर चुके हैं, बस जर्नल एंट्री अभी हम देख लेंगे, जर्नल एंट्री भी बता दूंगा, सिंपल सा है। एलोकेशन द फाइनेंस चार्ज, मेरा आज का मेन मुद्दा ये था कि एलोकेशन फाइनेंस चार्ज को बताना। मैं जर्नल एंट्री यहीं कर दूंगा, पहले मैं फाइनेंस चार्ज, क्योंकि उसके साथ ही हो जाएगा, फाइनेंस चार्ज बताना। <clears throat> तो सर फाइनेंस चार्ज बताने के लिए भी एक टेबल की हेल्प लेते हैं। वैसे ये ना हायर परचेज एक चैप्टर पहले हुआ करता था फाइनेंशियल अकाउंट में, अब हटा दिया गया है आपके सिलेबस में से, तब हम यूज किया कर सकते थे वहां पे, और ये बहुत जगह यूज होता है। पहले ले लेंगे प्रिंसिपल, फिर ले लेंगे इंटरेस्ट, और फिर ले लेंगे हम <clears throat> टोटल ड्यू, और एक कॉलम और बन जाएगा, देखते हैं कितने यूज होते हैं कॉलम इसमें से। Finance charge, sir finance charge जो लगेगा वो पूरे पांच सालों तक लगेगा, है ना, और पहले साल से लगना स्टार्ट हो जाएगा। तो मैं एक पल को मान लेता हूं जो फाइनेंस चार्ज लगेगा, मैं ईयर लिख देता हूं, first year, second year, third year, fourth year और फिफ्थ ईयर, करेक्ट। और हमारा टोटल जो, अ, टोटल हमारा जो अमाउंट था उसका हमें अगर मेरे से पूछा जाए विदाउट प्रेजेंट वैल्यू तो मैं चार चालीस के हिसाब से निकालूंगा, अगर प्रेजेंट वैल्यू लोगे तो ये निकालोगे three zero six four double zero, three zero six six four double zero. अब इसके ऊपर ही तो इंटरेस्ट दोगे आप, क्योंकि फाइनेंस चार्ज का मतलब क्या है, एक तरीके से जो मैंने अपना lease पे दिया है, तो मैं कुछ जब भी कोई एसेट्स किसी को किराए पे दूंगा तो मेरा एजेंडा ये नहीं है कि दस हजार का एसेट्स और दस हजार मेरे किराए वापस आ जाए। मेरा एजेंडा क्या होगा, दस हजार अगर मैं लगा रहा हूं, इन्वेस्टमेंट कर रहा हूं, तो उसे मेरे पंद्रह सोलह हजार तो बने कम से कम। तो जो चार पांच हजार रुपए का आपका ये जो बन रहा है ना बीच का डिफरेंस, उसे हम प्रॉफिट के नाम से नहीं बोलते, उसको फाइनेंस चार्ज के नाम से बोलते हैं। और दैट इज सिंपल शब्द में बोलूं तो इंटरेस्ट बोल लो एक तरीके से आप उसके ऊपर, ठीक है ना। तो यहाँ पे <clears throat> इसके ऊपर इंटरेस्ट लगेगा हमारा, क्योंकि उसका एसेट्स का वैल्यू ये है तो इसके ऊपर इंटरेस्ट लगेगा टोटल। इसके ऊपर अगर इंटरेस्ट की बात करते हैं, एसेट्स का वैल्यू मीन टोटल एमएलपी पे लगेगा ये, ठीक है ना, एमएलपी पे। तो six zero sorry three zero six four double zero क्या रेट था हमारा, twelve point six, twelve point six percent. तो ये जो आ गया ना फाइनेंस चार्ज आ गया सर, कितने आया, थ्री एट सिक्स जीरो सिक्स आ गया। ये क्या आया sir, that is a finance charge. अब अगर ये फाइनेंस चार्ज है और आपका lease जो है अस्सी हजार का है, तो आपको पता चल गया होगा फाइनेंस चार्ज मतलब अस्सी हजार के पेमेंट में तो इतना तो इंटरेस्ट ही गया, तो प्रिंसिपल क्या होगा, इन दोनों का डिफरेंस। अगर अस्सी हजार टोटल पेमेंट है रेंट का, उसमें फाइनेंस चार्ज जुड़ा हुआ है अड़तीस छह सौ छह, तो अगर मैं बोलूं बताओ प्रिंसिपल कितना दिया, तो बाकी प्रिंसिपल ही जाएगा, तो माइनस कर देते हैं अस्सी हजार, तो ये आ गया हमारा four one three nine four, ठीक है। अब सेकेंड ईयर में हम इसके ऊपर इंटरेस्ट थोड़ी ना देंगे, क्योंकि हम प्रिंसिपल, मान लो आपने दस लाख रुपए का, सपोज करो कि आपने एक दो तीन चार पाँच छः दस लाख रुपए का कर्जा लिया है और आपका दस परसेंट का ब्याज है, तो अगर आपका दस परसेंट का ब्याज है तो दैट इज, इसका मतलब आपका ईयर वन में आप बोलोगे सर हमारा ब्याज जो होगा वो एक लाख रुपए होगा, है ना। अगर सपोज करो ईयर वन में आपने ब्याज दे दिया, उसके बाद आपने एक पेमेंट भी किया है, मान लेते हैं पांच लाख रुपए, उसको रिफंड भी कर दिया है, तो आने वाले टाइम में आप उसे दस लाख पे ही ब्याज दोगे या पांच लाख पे दोगे आप उसे, क्योंकि पांच रिफंड कर दिया है तो पांच ही तो कर्जा बचा है, तो उस पे ब्याज दोगे। सेम यहाँ पे आपका कर्जा ये था एक तरीके से समझो, उसमें से आप इतना तो रिफंड ही कर चुके हो प्रिंसिपल, तो जो आपको इंटरेस्ट देना चाहिए दैट इज देना चाहिए आपको three zero six four double zero minus four one three nine four. अब जो बचेगा उस पे हमें ब्याज देना चाहिए। सिंपल सा लॉजिक है ये तो, है ना। Minus four one three nine four. अब ये बचा हमारा two five two six five है, two six five double zero six, ठीक है। ये अभी सेकेंड ईयर ही चल रहा है हमारा। तो अगर हम इंटरेस्ट निकालते हैं तो इंटरेस्ट क्या आएगा, अब इसके ऊपर निकलेगा twelve point six percent, that is इसका फाइनेंस कॉस्ट आ गया थ्री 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 नाइन जीरो। और आपको दूसरा भी रेंट कितना गया होगा, अस्सी हजार, lease तो फिक्स है, तो प्रिंसिपल कितना गया इसमें से माइनस कर देंगे अस्सी हजार, तो सर दैट इज आ गया four six six zero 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 ten आएगा, है ना, four six six one zero, correct है। अब जब तीसरे साल का सेम ऐसे ही हमें ब्याज कैलकुलेट करना होगा तो हम क्या करेंगे सर, फिर से हमारा ये रहेगा प्रिंसिपल यहाँ six five double zero six, लेकिन सर इसमें से तो हम पेमेंट कर चुके हैं, कितना कर चुके हैं हम, वन जीरो, तो बाकी बचेगा उसी पे तो ब्याज देंगे हम। तो two six five double zero six, two six five double zero six minus four six six one zero, तो ये आ गया हमारा two one eight three nine six, ठीक है। इसके ऊपर ब्याज निकालते हैं ट्वेल्व पॉइंट सिक्स, दैट इज आ गया ट्वेंटी सेवन फाइव वन सेवन, ठीक है। और रेंट तो भैया मिनिमम का अस्सी जाएगा, तो प्रिंसिपल फिर से निकालना पड़ेगा। सर बार बार प्रिंसिपल क्यों निकाल रहे हो, ताकि एग्जैक्ट फाइनेंस चार्ज निकाल पाए। फाइव टू फोर एट थ्री, ठीक है, फोर एट थ्री। चलिए आ जाते हैं।
अब फोर्थ ईयर में, फोर्थ ईयर में हमारा था इक्कीस आठ सौ थ्री नाइन सिक्स, जिसमें से हम पेमेंट कर चुके हैं कितना, five two four eight three का पेमेंट। अब देखोगे जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाएगा, प्रिंसिपल देते जाएंगे, इंटरेस्ट भी देखो कम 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 होता जाएगा, क्योंकि आपका प्रिंसिपल ही घट रहा है वहां पे। ठीक है, तो यहाँ पे इक्कीस तिरासी छियानवे minus five two four eight three, तो यहाँ पे आ जाएगा one six five nine one three. चलिए सर, अब हमारा फोर्थ ईयर में इस पे ब्याज लगेगा, दैट इज 12.6%, ये आ गया two zero nine zero five minus eighty thousand कर देंगे, क्योंकि 80,000 तो सर फिक्स है, 59094 है ना। फाइनली इसमें से माइनस कर देते हैं 59094। फिफ्थ ईयर में जो मेरे पास कर्जा बचेगा 165913 माइनस में 9094, कर्जा बचेगा मेरे पास 106819। अब फिफ्थ ईयर के अंदर पता है क्या होगा, आपका एग्जैक्ट नहीं बैठ पाएगा। आपको पता है कि टोटल कर्जा यही है, इसके बाद देना ही नहीं है, तो सिंपल इंटरेस्ट पता है कैसे निकालना फिफ्थ ईयर में, 80,000 की पेमेंट है, 80,000 में से आपकी लास्ट आपको 80,000 दिया है और आपके पास कितना आउटस्टैंडिंग है प्रिंसिपल ये, तो इनके बीच का जो भी डिफरेंस होगा वो इंटरेस्ट माना जाएगा। आ, एक मिनट, ये मुझे लग रहा है मैंने ज़्यादा कम तो नहीं ले लिया। फर्स्ट ईयर हो गया हमारा यहाँ, ये सेकेंड ईयर हो गया, ये थर्ड ईयर हो गया, फोर्थ हो गया, फिफ्थ ईयर। चलिए इस पे निकाल लेते हैं। Twelve point five, sorry one zero six eight, one zero six eight one nine, twelve point six, तो ये आ गया तेरह हजार, तेरह हजार चार सौ उनसठ रुपए। ठीक है, तेरह हजार चार सौ उनसठ, साठ मान लो, माइनस अस्सी हजार, माइनस अस्सी हजार। एक मिनट, इसको और थोड़ा बड़ा कर लेते हैं।
फिफ्थ ईयर में। अब आप देखिएगा फिफ्थ ईयर में ना हमें एक और वैल्यू रिसीव हो रहा था, दैट इज बाईस जीरो एट जीरो का, ठीक है ना। तो हमें टोटल इतना एमएलपी बना था, तो इसके ऊपर जब हम इंटरेस्ट निकालेंगे इसके ऊपर तो ये बनेगा। बाकी अगर इसमें से हम प्रिंसिपल को माइनस कर दें तो दैट इज क्या बच जाएगा हमारे पास, one three four five nine minus अस्सी हज़ार, यानी हमारा प्रिंसिपल ये आ गया सिक्स सिक्स फाइव फोर वन, ठीक है। अब नाउ हमसे पूछा गया फाइनेंस चार्ज, तो इस वाले कॉलम को अब टोटल कर लेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा फाइनेंस चार्ज आ जाएगा। देखिए ठीक है, कौन से वाला, फिफ्थ वाला। फिफ्थ के अंदर यही सेम करा मैंने, माइनस करके ये आया, प्रिंसिपल माइनस कर तो दिया मैंने, नहीं किया मैंने, एक सेकंड रह गया माइनस करना। फिफ्थ ईयर में इसको माइनस करके ये आ गया। अब इसमें से प्रिंसिपल माइनस करना था ना, ओके कितना माइनस करना था हमारा, फाइव नाइन, लेकिन यहाँ माइनस तो किया है मैंने, मैंने ना यहाँ पे अलग नहीं किया, मैंने डायरेक्ट माइनस कर दिया। एक मिनट रुको, कंफ्यूज मत हो। देखो ये था वैल्यू, मैंने डायरेक्ट कर दिया। फिर मुझे लिखना चाहिए था one six five nine one three और minus five nine zero nine four, समझे? ठीक है, वो मैंने वहां डायरेक्ट कर दिया, मैंने सोचा लास्ट ईयर है तो कर देते हैं direct. One six five nine one three minus में फाइव नाइन जीरो नाइन फोर, क्या आ गया लो one zero six eight one nine. ठीक है, अब क्लियर। तो ये क्या था सर हमारा, ये था कैसे हम फाइनेंस चार्ज निकालते हैं। आ सकता है एग्जाम में, लेकिन मेनली तो आपका एमएलपी वाला ही पॉइंट रहता है जो कि पूछा जाता है। ठीक है, चलिए सर अब देखिए इस क्वेश्चन के अंदर आपको सारी चीजें मिल जाएगा, जो जो चीजें दोनों था आपके बुक में, इवन दो आंसर भी गिवन होगा और प्रेजेंट वैल्यू हमने निकाल लिया सारी चीजें। अब जर्नल एंट्री की बात करते हैं। लेसी के पॉइंट ऑफ जर्नल एंट्री में कहता है एसेट्स खरीद लिया और किससे खरीदा, लेसर से। लेसर को क्रेडिट इसलिए कर रहा है, लाइबिलिटी है उसको पेमेंट देना है, और एसेट्स तो डेबिट ही होगा आपका जब खरीदेंगे तो। ठीक है, इसके बाद हमारा अगला ये सारा का सारा क्या आ गया हमारा फाइनेंस चार्ज। इनका थोड़ा सा करने का तरीका अलग है, इधर से चल रहे हैं, मैंने इसको थोड़ा सा सिस्टमेटिक ले लिया ताकि समझ में थोड़ा सा इजीली आ जाए। ठीक है, क्लियर है। यहाँ पे ये जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं, मैंने वन से स्टार्ट कर दिया, बाकी कहानी वही है सारी, घूम फिर के आप देखोगे तो जीरो में इन्होंने डैश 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 रखा, मैंने सीधा कर दिया, तो आपका आंसर दोनों का ही ऐसा नहीं है कि कुछ होगा।
The, uh, the figure of finance charge fifth year has been calculated by difference between MLP fifth year due to fourth year approximately. अब कहता है कि भैया फाइनेंस चार्ज जो हमारा लास्ट ईयर का है वो हमारा अप्रोक्सीमेटली जो होगा वो निकाला जाएगा, जो कि मैंने 13,180 था और आप देखोगे यहाँ पे 13,459 आ रहा है, ठीक है। अब ये क्या कह रहे हैं अप्रोक्सीमेटली में, आप ये देखो हमारा टोटल कर्जा ये था, करेक्ट। अब जो हम है ना यहाँ पे दो प्रिंसिपल पेमेंट करेंगे, दैट इज 120 का, ठीक है। लास्ट ईयर में तो 80,000 रुपए का रेंट और फिर 40,000 जो कि हमने गारंटी लिया था, 120। तो ये क्या करते हैं इस सिचुएशन में कि लास्ट ईयर में जो हमारा किस्त जाएगा वो क्या करते हैं, मैं यहाँ पे कर देता हूँ, आप ऐसे भी कर सकते हो, ऑल्दो क्या करते हैं चलो वही बता देता हूँ। देखो लास्ट ईयर में हमारा किस्त जाएगा, ठीक है। लास्ट ईयर में किस्त पता है कितना जाने वाला है हमारा, अरे ये तो सही था, ये वाला किस्त घटा देते हैं, इंटरेस्ट भी हटा देते हैं। अब इंटरेस्ट पे परसेंटेज नहीं लगा रहे, लास्ट ईयर में होता ही ऐसा है। लास्ट ईयर में जो किस्त जाएगा दैट इज जाएगा हमारा 8 और 4, 1,20,000 जाएगा ना। तो लास्ट ईयर के जो इंटरेस्ट या lease बोल लो हम पेमेंट करने वाले हैं 1,20,000। तो आपको पता है आप पेमेंट 1,20,000 करोगे और आपका टोटल प्रिंसिपल इतना ही बनता है, तो यानी एक्स्ट्रा जो पेमेंट कर रहे हो that is part of interest. तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस अमाउंट, इन दोनों के बीच का डिफरेंस अमाउंट दैट इज आपका 120 माइनस में 106,819, तो ये आ जाएगा 13,181, ठीक है। ये आप ऐसे भी कर सकते हो। और यही फिर यहाँ पे जो अमाउंट आएगा वो सीधा इसमें से ये माइनस करोगे तो अगेन प्रिंसिपल आ जाएगा, दैट इज आ जाएगा आपका, मैं इसको हटा देता हूँ, प्रिंसिपल आ जाएगा 106,819। देखिए हाँ वो भी है, लेकिन इसके अंदर कई बार लास्ट ईयर के अंदर हम ये वाला पोर्शन फॉलो कर लेते हैं, टोटल इंटरेस्ट यानी जो गारंटी वैल्यू है उसको भी हम कवर करके चलते हैं। अगर क्वेश्चन बोले कि गारंटीड वैल्यू को फाइनेंस चार्ज में आपको नहीं लेना है, ये एक्सक्लूड करके चलना है, तो जो पहले किया था वैसे रहेगा। वहां पे मैंने गारंटीड वैल्यू को इंक्लूड नहीं किया, ठीक है। तो ये था हमारा एक फाइनेंस चार्ज का क्वेश्चन। जर्नल एंट्री था, जर्नल एंट्री एक ही था, एसेट्स अकाउंट डेबिट, जो बोला गया था कि आपको जर्नल एंट्री करना है किसके बुक में, आ, लेस, आ, लेसी के बुक में। तो लेसी क्या कहेगा कि मेरा एसेट्स खरीद लिया मैंने और किससे खरीदा, लेसर से, बस। अब फाइनेंस चार्ज की जर्नल एंट्री अलग होती है, वो आप अलग देख सकते हो। <clears throat>